आज एक ऐसे सख्त की कहानी जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप Julm ki duniya channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो कहानी है, राजस्थान प्रदेश का एक जिला है बीकानेर और बीकानेर का ही एक इलाका लगता है खाजूवाला और उसका गांव है आनंदगढ़। दरअसल यह जो इलाका है वह पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बॉर्डर का एरिया है और यहीं पर एक जगह लगती है बज्जू। बज्जू में एक बाइक कंपनी है और बाइक कंपनी में कुछ लोग पहुंचते हैं। अभी दो दिन पहले लगभग 30 अक्टूबर 2023 के आसपास का यह वाक्य है, जब कुछ ऑफिसर कुछ लोग पहुंचते हैं, वहां जाने के बाद आवाज लगाते हैं कि क्या यहां पर नरेंद्र कुमार नाम का कोई लड़का काम करता है जो कि आनंदगढ़ का रहने वाला है। तुरंत ही उस मैकेनिक का हाथ खड़ा होता है और कहता है कि साहब मैं हूं नरेंद्र कुमार। और नरेंद्र कुमार से जैसी ही बातचीत करते हैं, बातचीत करने के बाद उसे अपनी गाड़ी में बैठाते हैं। पूरी कंपनी में हड़कंप मच जाता है। कौन वह लोग थे जो उसे बुलाकर लेकर गए, क्या बातचीत करेंगे क्या नहीं करेंगे, इस तरह की बात थी। और अगले ही दिन यह मामला, यह वाली बात सोशल मीडिया पर, अखबारों में और टेलीविजन पर जब चलने लगती है तो लोगों को यकीन नहीं हो रहा था कि आखिरकार नरेंद्र कुमार ऐसी गलती कैसे कर सकता है। दरअसल नरेंद्र कुमार जांच में बताता है कि लगभग दो साल पहले यानी कि साल 2021 का यह मामला है। पूनम बाजवा नाम की एक लड़की होती है जो कि भटिंडा पंजाब के रहने वाली अपने आप को बताती है। वह कहती है कि वह बीएसएफ में डाटा एंट्री का काम करती है और उसके पास उस लड़की का फ्रेंड रिक्वेस्ट जब आता है तो वह लड़का यानी कि नरेंद्र कुमार उसको स्वीकार कर लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है। एक्सेप्ट करने के बाद इन दोनों की पहले तो चैटिंग के थ्रू बातचीत होती थी और बातचीत होने के बाद दोनों एक दूसरे के साथ फोटो का भी आदान प्रदान करने लगते हैं। दोस्ती हो जाती है, दोस्ती कुछ ज्यादा गहरी हो जाती है। लड़का अपने प्यार का इजहार कर बैठता है, उधर लड़की भी अपने प्यार का इजहार कर बैठे, लेकिन सबसे हैरान करने वाली बात ही होती है, लड़की देखने में बेइंतहा खूबसूरत होती है, लड़का उतना खूबसूरत नहीं होता। हालांकि दोनों की उम्र जो होती है वह लगभग बराबर के आसपास ही होती है। लड़का 22 साल का और लड़की लगभग 19 साल के आसपास होती है। वह दोनों जब बातें किया करते थे, बातचीत का सिलसिला बहुत बहुत देर तक ऐसी चैटिंग पर चलता रहता था। और लड़की ने और लड़के ने फैसला किया कि हम दोनों शादी करके जिंदगी साथ साथ बताएंगे, लेकिन एक कमी थी। लड़की बीएसएफ में डाटा एंट्री का काम कर रही थी, सरकारी नौकरी थी, और लड़का बाइक में मैकेनिक का काम किया करता था। दोनों का कोई मेल नहीं था। लड़का ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं, लेकिन लड़की अच्छी पढ़ी लिखी अंग्रेजी में बात करने वाली होती है। एक दिन लड़का उससे पूछ बैठता है कि तुम मुझसे ही क्यों प्यार करती हो, मैं जानना चाहता हूं तुम्हें मैं ही क्यों मिला। तभी लड़की ने कहा कि समझने के लिए बहुत सारे लोग मिलते रहते हैं, लेकिन कोई ऐसा मिलता है जो दिल को छू जाता है। और नरेंद्र कुमार तुम कुछ ऐसे ही हो जब यह बातचीत का सिलसिला लगातार चल रहा था। तो उन दोनों ने फिर चैटिंग के बाद वीडियो कॉल करना शुरू कर दिया। और वीडियो कॉल करने के बाद वह लड़की उस लड़के की हर इच्छाओं की पूर्ति करती थी। जैसे चाहता था वह लड़का वैसी बातें किया करती थी। यदि वह शरीर के किसी अंग को देखने की डिमांड करता था तो लड़की कभी मना नहीं करती थी जैसे चाहे वैसे घर में जब वह बातचीत करती है। तो उसके बातचीत में पता चलता है कि घर में कुछ देवी देवताओं के फोटोग्राफ्स भी लगे हुए हैं। उसे लगता है कि बहुत ज़्यादा वह हिंदू धर्म को प्यार भी करती है। अब पूनम बाजवा के बारे में जो पूछा जाता है तो वह अपने घर परिवार के बारे में बताती है, घर में इतने लोग हैं। परिवार में इतने लोग हैं, लड़का भी अपने घर परिवार की बात साझा किया करता था। और साझा करते करते जो लड़की ने पूछा कि तुम रहते कहाँ हो, अपना इलाका कौन सा है? तब उसने अपने इलाके के बारे में बताया कि वह बीकानेर की क्षेत्र में रहता है। और बीकानेर यानी कि जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान का जो बॉर्डर एरिया है, उस इलाके में रहता है। तो लड़की ने कहा कि मुझे आपका इलाका देखना है, मैं कभी इस पाकिस्तान बॉर्डर की तरफ आई नहीं हूं। तब उस लड़की की बात सुनने के बाद उस लड़के ने यानी कि नरेंद्र कुमार ने जो वहां के इलाके की जितनी भी सड़कें थी उन सड़कों के फोटो भेजना शुरू कर दिया। बीएसएफ की जहां जहां भी पोस्ट थी उन पोस्टों के फोटो भेजना शुरू कर दिए। साथ ही जो टावर होते हैं उनके भी आर्मी के गाड़ियां आर्मी की कैंप लगे होते हैं। ऐसी छोटी छोटी जानकारियां मैं भेजता था। और भेजने के बाद ऐसी बातचीत करते करते कब डेढ़ साल दो साल निकल जाते हैं पता ही नहीं चलता। और इसी बीच में एक व्हाट्सएप पर ग्रुप बनाने के लिए लड़की अपील करती है। वह कहती है कि तुम्हारे इलाके में तुम्हारी जो क्षेत्र है, तुम्हारे जनपद में जो भी न्यूज़ है, मुझे भी ऐसी न्यूज़ मिलती रहे, कुछ ऐसे लोगों को जोड़ा जाए। तो उस लड़के ने एक ग्रुप बनाया जिसका नाम था रॉयल्स राजस्थान न्यूज और रॉयल्स राजस्थान न्यूज बनाया। उसके अंदर लगभग 21 या 22 लड़कों को उसमें जोड़ता है। और जोड़ने के बाद बहुत सारे लड़के ऐसे थे जो अखबारों की कुछ वेबसाइट की जो लिंक होते हैं उनको शेयर किया करते थे, कुछ टीवी के लिंक से शेयर किया करते थे। साथ ही इस तरह की जानकारी होती थी उस ग्रुप में लगातार शेयर किया करते थे। उस ग्रुप का जो एडमिन की पावर होती है वह नरेंद्र कुमार के पास होती है, जो कि बाइक मैकेनिक होता है, एक मिस्त्री होता है। साथ ही जो लड़की होती है उस लड़की भी इस ग्रुप में जुड़ जाती है, शामिल हो जाती है। लेकिन नरेंद्र कुमार यह कभी नहीं जानता था कि जिस लड़की से वह लगातार डेढ़ दो साल से चैटिंग कर रहा है, बातचीत कर रहा है, वह लड़की कभी कभी इन लड़कों से बातचीत किया करती थी। और इन लड़कों को भी नहीं पता था कि आपस में यह लोग बातचीत किया करते हैं।
और जैसी जानकारी ऐसे शेयर हो रही थी नरेंद्र कुमार से बाकी ऐसी जानकारी उनसे भी शेयर हो रही थी। यह सिलसिला लगातार चलता रहा और इस नरेंद्र कुमार को यह पता ही नहीं था। नरेंद्र कुमार अंदर ही अंदर खुश हो रहा था। उसने परिवार की कई सदस्यों से उस लड़की का फोटोग्राफ्स भी शेयर किया। उसे बताया भी कि एक लड़की है जिसका नाम पूनम बाजवा है। वह उससे बातचीत करता है, पंजाब के बठिंडा के रहने वाली है, बीएसएफ में नौकरी करती है, घर वाले भी खुश हो जाते हैं। लेकिन धीरे धीरे करके यह बात जब फैलने लगती है तभी यही से कोई सूचना पुलिस के माध्यम से पहुंच जाती है इंटेलिजेंस ब्यूरो को, और वहां से जाने के बाद अब इंटेलिजेंस की टीम पहुंचती है। उसके बाजू में बाइक मैकेनिक की जो कंपनी होती है, वहां जाने के बाद उस लड़के को गिरफ्तार किया जाता है। उससे बातचीत की जाती है, पता चलता है कि जिस लड़की से वह बात कर रहा था ना तो उसका नाम पूनम बाजवा होता है और ना ही वह पंजाब के भटिंडा के रहने वाली होती है, बल्कि वह पाकिस्तान की एक एजेंट होती है जो कि आईएसआई के लिए काम करती है। इनकी पाकिस्तान खुफिया एजेंसी के लिए काम करती है। और उस लड़की ने अपनी जानकारियां कलेक्ट करने के लिए, अपने देश को देने के लिए, उस लड़के से गद्दारी कराने के लिए न जाने कितनी ऐसी जानकारी, कितनी ऐसी चीज उसने हासिल करने की डेढ़ दो साल के अंदर कोशिश की और कई लड़कों से जब बातचीत करते थी तब यह बात जब लीक होती है, इंटेलिजेंस को पता चलती है, तो इंटेलिजेंस की भी होश उड़ जाते हैं कि आखिरकार उस लड़की ने एक साधारण से व्यक्ति को, जबकि इस तरह की जो लड़कियां होती हैं वह सैनिकों को निशाना बनाती है, पैरामिलिट्री के जो ऑफिसर्स होते हैं उनके सैनिक होते हैं, उनको बनती है रक्षा में जितने भी लोग जुड़े होते हैं, पावर कॉरपोरेशन हो, रेलवे कर्मचारी हो, वैज्ञानिक हो या बॉर्डर एरिया के स्थानीय नागरिक जो आम नागरिक होते हैं, ऐसे लोगों को निशाना बनाते हैं। उसने भी एक ऐसे ही मैकेनिक को निशाना बनाने के बाद बहुत सारी जानकारी इकट्ठी कर ली। और जब इस लड़के के बारे में यानी नरेंद्र कुमार के बारे में पता चलता है तो नरेंद्र कुमार को इस बात का बिल्कुल भी आभास नहीं था कि जिस लड़की से वह बात कर रहा है वह इंडियन नहीं है, बल्कि पाकिस्तान की लड़की, और बहुत सारी जानकारियां उसको शेयर कर दी। फिलहाल पुलिस ने नरेंद्र कुमार को हिरासत में दिया है, साथ ही कुछ और जो लड़के हैं उन लोगों से भी बातचीत का सिलसिला जारी है। इसमें कितने दोषी निकलेंगे, कितने नहीं निकालेंगे, ये तो खैर जांच के बाद ही पता चल सकेगा। लेकिन अतिरिक्त महानिदेशक इंटेलिजेंस जिनका का नाम होता है, वह इस सोशल मीडिया पर वाक्य अपील करते हैं। अपील करने के बाद यह युवाओं से खासकर और लोगों से यह अपील करते हैं।
कहते हैं कि इस तरह की किसी फेसबुक से यह किसी अन्य सोशल साइट से आपके पास कुछ भी रिक्वेस्ट आती है, दोस्ती करने की बातचीत आती है, तो आप बिल्कुल सोच समझकर उससे बातचीत करें। कोई भी ऐसी जानकारी शेयर ना करें जिससे देश के खिलाफ जाए, और ऐसा हुआ तो फिर आपके खिलाफ देश चला जाएगा। आपके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। नरेंद्र कुमार के खिलाफ अभी जांच जारी है। उसने कितने अपराध किए हैं वह तो जांच के बाद ही पता चल सकेगा। लेकिन जिस तरह अभी खबर अखबारों में छपती है, जिस तरीके की खबर यह फिर सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म पर तैरती है, तो लोगों की यकीन नहीं हो रहा था कि कोई इंसान को कैसे बेवकूफ बनाया जा सकता है और पड़ोसी मुल्क यहां से जानकारी इकट्ठा करने के लिए वह किसी भी हद तक जा सकती है। दोस्तों, इस वीडियो से किसी को डराना या धमकाना नहीं है, बल्कि आपको सचेत करना है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें, साथ ही Julm ki duniya चैनल को सब्सक्राइब करें रोज एक नई सच्ची कहानी सुनने के लिए। धन्यवाद।